मित्रों, excess of everything is bad. अधिकता किसी की भी हानिकारक हो सकती है। इस संदर्भ में आज आपको अधिक इमली के सेवन से हानि होने वाले नुकसान से परिचय कराया जाएगा और बताया जाएगा कि किस प्रकार अत्यधिक सेवन से कोई भी गुणकारी वस्तु भी नुकसानदायक सिद्ध हो सकती है। मित्रों, इमली में खटासपन होने के कारण कई तरह के खाद्य पदार्थों में इमली का प्रयोग किया जाता है, परंतु जहाँ एक ओर यह खाने के जायके को बढ़ाती है, वहीं दूसरी ओर इसका खटासपन शरीर को खोखला बना देता है। इसका अत्यधिक सेवन शरीर में रक्त प्रवाह, ब्लड सर्कुलेशन की गति को बढ़ा देता है, जो कि अत्यधिक हानिकारक है। अत्यधिक सेवन से महिलाओं की प्रजनन क्षमता को प्रभावित करने लगता है। पीरियड के समय इमली का अत्यधिक सेवन नुकसानदायक हो सकता है। ज़्यादा इमली खाने वालों की त्वचा संबंधी विकार जैसे चर्म रोग, स्किन डिसीजेज, अप्राकृतिक सांवलापन, दाग धब्बे, कील मुहासे आदि होने लगते हैं। त्वचा के विकार इमली खाने से बहुत जल्दी होते हैं। इमली का अधिक सेवन करने से शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को कम करने लगता है। अतः मधुमेह के रोगियों को डायबिटिक डायबिटिक को इमली सेवन चिकित्सक की सलाह से ही करना चाहिए, अन्यथा इमली का सेवन हानिकारक सिद्ध हो सकता है। किसी भी प्रकार की औषधि या दवा का सेवन करने के साथ इमली का अधिक सेवन करने से शरीर पर विपरीत प्रभाव डाल सकती है। इसलिए ऑपरेशन के पहले या बाद में भी इमली का सेवन डॉक्टर मना कर देते हैं। यह रक्त के स्तर को प्रभावित कर सकती है, शरीर पर दवाई के असर नहीं होने देती है। इमली के अधिक मात्रा में और निरंतर सेवन से शरीर पर चकत्ते पड़ना शुरू हो जाता है। खुजली, सूजन, गले में खराश, सांस संबंधी बीमारियाँ, चक्कर आना, बेहोशी आना तथा उल्टी आदि की समस्या पैदा होने लगती हैं। चूँकि इमली में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, महिलाओं को गर्भावस्था में विटामिन सी युक्त फलों एवं सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। अत्यधिक सेवन से शरीर में एस्ट्रोजन का स्तर बढ़ जाता है। एस्ट्रोजन का उच्च उच्च स्तर महिलाओं के गर्भाशय में संकुचन और ब्लीडिंग की समस्या उत्पन्न करने लगता है। तो मित्रों, ये देख लें आप, ये है इमली का पेड़। ये इमली का पेड़ है और इम, इमली के कोमल पत्ते इस तरह से होते हैं।
देख लें। तो यह है इमली का पेड़। मित्रों, प्रेग्नेंट लेडी को इमली का अत्यधिक सेवन करने से गर्भपात की समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसी कारण से इमली का अत्यधिक मात्रा में सेवन कई शारीरिक एवं त्वचा संबंधी रोगों का कारण बन सकता है। इसलिए इमली के अधिक सेवन से बचें। मित्रों, अगर आपको ये मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब कर दें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA, कल्याण।